हेलो गाइस, एक बार फिर से मैं इमरान अहमद, मेरा YouTube channel Imran mathematics classes में आप लोगों का स्वागत है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और साथ में बेल आइकॉन को प्रेस जरूर कीजिएगा ताकि जब मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। आज हम इस वीडियो में त्रिकोणमिति में आने वाले हर एक फॉर्मूले को देखेंगे एक ट्रिक के साथ, जिसकी वजह से आपको याद करने में कोई परेशानी नहीं होगी। यानी हम जानते हैं कि हमारा छह त्रिकोणमितीय अनुपात होता है, एक होता है साइन थीटा और एक होता है कॉस थीटा, एक होता है टेन थीटा, एक होता है कॉसेक थीटा और एक होता है सेक थीटा और लास्ट हमारा होता है कॉट थीटा। यानी यही हमारा छह त्रिकोणमितीय अनुपात होता है। इन्हीं से हमारा सभी फॉर्मूले बनता है। यानी हमारा सबसे पहले फॉर्मूला बनता है साइन थीटा बराबर लंब बटे कर्ण, यानी पी बटे एच। यानी साइन थीटा का फॉर्मूला हो जाएगा लंब बटे कर्ण, यानी पी से हो गया परपेंडिकुलर और एच से हो गया हाइपोटेनियस। और कॉस थीटा का फॉर्मूला होता है बी बटे एच। उसी तरह टेन थीटा का फॉर्मूला होता है tan theta is equal to P upon B, tan theta का फॉर्मूला होता है। और यहाँ पर जो हमारा साइन जो होता है वह रिवर्स होता है कॉसेक थीटा का, यानी जो साइन थीटा होता है उसका रिवर्स कौन होता है, कॉसेक थीटा। इसलिए हमारा कॉसेक थीटा का फॉर्मूला हो जाएगा cosec theta is equal to cosec theta किसका रिवर्स होता है, साइन थीटा का। यानी साइन थीटा को जब हम पलट देंगे तो हमारा कॉसेक थीटा का फॉर्मूला हो जाएगा एच अपॉन पी, इसका फॉर्मूला हो जाएगा एच अपॉन पी। उसके बाद एक कॉस थीटा, तो कॉस थीटा का हमारा रिवर्स होता है सेक थीटा, यानी sec theta is equal to H upon B, क्योंकि जो सेक थीटा होता है वह कॉस थीटा का रिवर्स होता है। यानी जब हम कॉस थीटा के फॉर्मूले को जब पलट देंगे तो हमारा सेक थीटा का फॉर्मूला हो जाएगा। उसके बाद है टेन थीटा, यानी टेन थीटा का फॉर्मूला होता है पी अपॉन ए बी, और जो टेन थीटा होता है वह कॉट ए का रिवर्स होता है, यानी उल्टा होता है, यानी कॉट थीटा का फॉर्मूला हो जाएगा बी अपॉन पी, इसलिए इसका हो जाएगा बी अपॉन पी। इस फॉर्मूले को अब हमें ट्रिक से देखते हैं, यानी हमारा ट्रिक होता है P B P upon H H B, यानी इसको हम शॉर्टकट से याद कर लेंगे, पप्पू बोला पप्पा से हम हैं बिहारी, यानी यही हमारा शॉर्टकट ट्रिक हो जाएगा, पप्पू बोला पप्पा से हम हैं बिहारी। तो इसको हम सबसे पहले यहाँ पर हम लिखेंगे साइन ए, उसके बाद लिखेंगे कॉस ए, उसके बाद लिखेंगे टेन, और उसके बाद लिखेंगे हम कॉट ए, उसके बाद हम लिखेंगे सेक ए, और उसके बाद लिखेंगे हम कॉसेक। तो इससे हम देखते हैं कि हमारा सूत्र किस तरह से हो जाएगा। यानी जब हमें साइन थीटा का फॉर्मूला निकालना होगा तो sine theta is equal to, तो इस ट्रिक में हम देख रहे हैं कि साइन थीटा हमारा यहाँ है, यानी हम ऊपर से नीचे की तरफ चलेंगे, यानी यह हमारा हो जाएगा साइन थीटा, यानी यह पी बटा एच हो जाएगा साइन का और एक कॉसेक का, और बी बटा एच हो जाएगा कॉस का और सेक का, और यह पी बटा बी हो जाएगा टेन का और कॉट का, यानी इसलिए हमारा साइन थीटा का फॉर्मूला हो जाएगा। यानी यहाँ पर देख रहे हैं कि साइन थीटा ऊपर है, यानी जब हम ऊपर से नीचे चलेंगे तो हमें मिलेगा पी पहले और उसके बाद मिलेगा एच, यानी साइन थीटा का फॉर्मूला हो जाएगा पी अपॉन एच। उसी तरह अब हम सेक थीटा को भी देख लेते हैं, यानी सेक थीटा यानी sec theta is equal to, यहाँ पर हम देख रहे हैं कि सेक थीटा हमारा नीचे है, यानी यहाँ पर सेक थीटा नीचे है, इसलिए हम नीचे से ऊपर चलेंगे। यानी जब नीचे से ऊपर जाएंगे तो पहले मिला एच, तो हम लिख देंगे एच अपॉन ए, बाद में मिला बी, यानी सेक थीटा का फॉर्मूला हो जाएगा sec theta is equal to H upon B. इसी तरह से आप सभी फॉर्मूले को ज्ञात कर सकते हैं। हम एक और टेन थीटा का भी वैल्यू देख लेते हैं, यानी tan theta is equal to, यहाँ पर देख रहे हैं कि टेन हमारा ऊपर है, एंड जब हम ऊपर से नीचे चलेंगे एंड टेन के लिए पी होता है और बी होता है, एंड जब हम ऊपर से नीचे की तरफ आएंगे तो हमें मिलेगा पहले पी, तो पी लिख देंगे, उसके बाद मिल रहा है बी, तो पी अपॉन बी, यानी पी है लंबे और बी हमारा है आधार, और इसमें एच जो हमारा है वह है कर्ण। तो इसमें हमारा ये छः फॉर्मूला हो गया। अब हम इसके और आगे फॉर्मूले को देखते हैं। पहले हम देखते हैं साइन थीटा और कॉसेक थीटा, यानी साइन थीटा रिवर्स होता है कॉसेक थीटा, यानी जब किसी भी त्रिकोणमितीय अनुपात के उसके रिवर्स से गुना करेंगे यानी मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें मिलेगा वन। तो इसको हम देख लेते हैं यह कैसे मिलेगा वन है, यानी हम जानते हैं कि साइन थीटा का फॉर्मूला होता है पी अपॉन एच, तो पी अपॉन एच है, उसके बाद इंटू तो इंटू लिखेंगे, उसके बाद एक कॉसेक थीटा, कॉसेक थीटा का फॉर्मूला होता है, यहाँ पर कॉसेक है यानी नीचे से ऊपर जाएंगे तो पहले मिलेगा एच और उसके बाद मिलेगा पी, यानी एच अपॉन पी, तो इस एच से यह एच कैंसिल हो जाएगा और इस पी से यह पी कैंसिल हो जाएगा, इसलिए हमें मिलेगा वन। यानी इसका कहने का मतलब है जब हम किसी भी त्रिकोणमितीय अनुपात के उसके रिवर्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो उसका वैल्यू हमें वन मिलेगा। इस तरह हम इसको भी लिख सकते हैं कॉस थीटा, कॉस थीटा का रिवर्स होता है सेक थीटा, यानी जब, जब हम कॉस थीटा और सेक थीटा को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें मिलेगा वन। इसको हम इस तरह से भी लिख सकते हैं sec theta into cos theta या cos theta into sec theta, इन बात हमारे दोनों बराबर है। उसी तरह हम एक और फॉर्मूला बना सकते हैं, एक होता है टेन थीटा, यानी टेन थीटा का रिवर्स होता है कॉट थीटा, एंड जब टेन थीटा और कॉट थीटा को मल्टीप्लाई करेंगे यानी इंटू करेंगे तो हमें मिलेगा वन, यानी यही भी हमारा एक सूत्र हो गया tan theta into cot theta is equal to one. अब हम इसी मल्टीप्लाई वालों से हमें छः और फॉर्मूला बनाएंगे, यानी यहाँ पर एक और फॉर्मूला हो जाएगा sine theta is equal to, यहाँ पर देख रहे हैं कि कॉसेक थीटा इसके मल्टीप्लाई में है तो यह इक्वल के उस पर जाएगा तो डिवाइड में चला जाएगा, यानी जो मल्टीप्लाई में होता है वह डिवाइड में चला जाता है, यानी वन अपॉन है कॉसेक थीटा एक और हमारा फॉर्मूला हो जाएगा। और उसके बाद इसको हम इस तरह से भी लिख सकते हैं, यानी cosec theta is equal to, यहाँ पर कॉसेक थीटा में साइन मल्टीप्लाई में है तो यह नीचे चला जाएगा, यानी हर में चला जाएगा वन अपॉन साइन थीटा। उसी तरह हम कॉस और सेक थीटा से भी निकाल सकते हैं, यानी कॉस थीटा का एक और फॉर्मूला हो जाएगा वन अपॉन कॉस थीटा का रिवर्स होता है सेक थीटा, यानी वन अपॉन सेक थीटा एक और फॉर्मूला हो जाएगा। उसी तरह हम सेक थीटा को भी निकाल सकते हैं, यानी कि sec theta is equal to one upon cos theta हो जाएगा। उसी तरह हम एक और निकाल सकते हैं tan theta is equal to one upon tan का रिवर्स होता है कॉट थीटा, यानी अपॉन कॉट थीटा। उसी तरह हम एक और निकाल सकते हैं cot theta is equal to one upon tan theta, यानी कॉट थीटा का रिवर्स होता है टेन थीटा। यानी इसमें हम यहाँ तक के फॉर्मूला देख लिया। अब हम और आगे फॉर्मूले को देखते हैं, यानी हमारा एक और फॉर्मूला होता है sine square theta plus cos square theta is equal to होता है वन। यानी जब साइन स्क्वायर और कॉस स्क्वायर को ऐड करेंगे तो उसका वैल्यू हो जाएगा वन। कैसे, इसको हम देख लेते हैं। यानी हम जानते हैं कि साइन थीटा का फॉर्मूला होता है पी अपॉन एच, यानी लंब बट्टे कर्ण। यहाँ पर साइन का स्क्वायर तो इसका भी स्क्वायर कर देंगे, उसके बाद है प्लस तो प्लस लिखेंगे, उसके बाद है कॉस स्क्वायर थीटा, यानी कॉस का फॉर्मूला होता है बी अपॉन एच, यानी बी अपॉन एच का स्क्वायर। तो इसको आगे सॉल्व करते हैं, यानी पी का स्क्वायर हो जाएगा पी स्क्वायर अपॉन एच का स्क्वायर हो जाएगा एच स्क्वायर। उसके बाद है प्लस तो प्लस लिखेंगे, उसके बाद है बी स्क्वायर, यानी B square upon H square. तो इसको अब हम भिन्न का जोड़ बनाएंगे तो यानी एच स्क्वायर और एच स्क्वायर का एलसीएम हो जाएगा एच स्क्वायर और एच स्क्वायर को एच स्क्वायर को डिवाइड करेंगे तो हमें मिलेगा वन, और वन को इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें मिलेगा पी स्क्वायर और प्लस है, और उसी तरह एच स्क्वायर को एच स्क्वायर से डिवाइड करेंगे तो हमें मिलेगा वन है, और वन को बी स्क्वायर से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें मिलेगा बी स्क्वायर, यानी H square plus B square. तो हम जानते हैं, चूंकि हम जानते हैं कि एच स्क्वायर यानी कर्ण का स्क्वायर बराबर होता है पी का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर, यह हमारा पाइथागोरस प्रमेय है। तो इससे हमें यहाँ पर लिख देंगे P square plus B square का स्थान पर हम लिख देंगे एच स्क्वायर है, और उसके बाद है अपॉन तो अपॉन, उसके नीचे है एच स्क्वायर, यानी इस एच स्क्वायर से यह एच स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा तो हमें मिलेगा वन। इसी तरह यह हमारा एक फॉर्मूला होता है sine square theta plus cos square theta is equal to one. अब हम इसी फॉर्मूले से और हम फॉर्मूले को ज्ञात करेंगे। इस तरह हम यहाँ से तीन और फॉर्मूला बना सकते हैं। यहाँ पर साइन स्क्वायर थीटा यानी साइन स्क्वायर थीटा का फॉर्मूला हो जाएगा sine square theta is equal to यहाँ पर लिख देंगे वन है, और कॉस स्क्वायर थीटा को इक्वल के उस पर ले जाएंगे तो यह प्लस में है तो यह हो जाएगा माइनस में कॉस स्क्वायर थीटा, यानी यह हमारा एक और फॉर्मूला हो गया। और उसी तरह हम इसमें एक और फॉर्मूला बना सकते हैं। कैसे, यहाँ पर निकाल देंगे कॉस स्क्वायर थीटा का फॉर्मूला निकाल देंगे, cos square theta is equal to यहाँ पर है वन है, और इस साइन स्क्वायर थीटा को इक्वल के उस पर ले जाएंगे तो यह साइन स्क्वायर थीटा प्लस में है तो यह हो जाएगा माइनस है साइन स्क्वायर थीटा, यानी कॉस स्क्वायर थीटा का फॉर्मूला हो गया cos square theta is equal to one minus sine square theta. यानी इस फॉर्मूले से हम यहाँ पर तीन फॉर्मूला हो गया, एक यह फॉर्मूला, एक यह हुआ और एक यह हुआ। उसी तरह एक और हमारा फॉर्मूला होता है sec square theta minus tan square theta is equal to one होता है, यानी एक हमारा यह फॉर्मूला होता है। और इसी फॉर्मूला से फिर हम दो और फॉर्मूला बना लेंगे। कैसे बना लेंगे, यानी सेक square theta is equal to यहाँ पर है वन तो वन लिखेंगे और इस टेन स्क्वायर थीटा को इक्वल उस पर ले जाएंगे, यानी यह माइनस में तो यह हो जाएगा प्लस टेन स्क्वायर थीटा। यहाँ से हम एक और फार्मूला निकाल सकते हैं टेन स्क्वायर थीटा का फार्मूला, यानी यहाँ पर है सेक स्क्वायर थीटा तो सेक स्क्वायर थीटा हो जाएगा। उसके बाद यह इस वन को इक्वल के इस पर ले आएंगे तो यह है प्लस में, तो यह इक्वल के इस पर आएगा तो यह हो जाएगा माइनस में वन इज इक्वल टू इस टेन स्क्वायर थीटा को इक्वल के उस पर ले जाएंगे तो यह टेन स्क्वायर थीटा माइनस में, तो यह हो जाएगा प्लस टेन स्क्वायर थीटा, यानी टेन स्क्वायर थीटा का हमारा एक और फॉर्मूला हो गया sec square theta minus one. यानी हमें इस फॉर्मूले से इसमें दो और फॉर्मूला बना लिया। अब हमें अगले फॉर्मूले को देखते हैं। हमारा अगला फॉर्मूला होता है cosec square theta minus cot square theta is equal to होता है वन, यानी हमारा यह एक और फॉर्मूला होता है। अब इसी फॉर्मूला से हमें दो और फॉर्मूला को बना लेंगे। कॉसेक स्क्वायर थीटा का फॉर्मूला हो जाएगा cos square theta is equal to यहाँ पर है वन तो वन लिखेंगे और इस कॉट स्क्वायर थीटा को इक्वल के उस पर ले जाएंगे तो यह है माइनस में, तो यह हो जाएगा प्लस में कॉट स्क्वायर थीटा, यानी यह हमारा एक और फॉर्मूला हो गया। उसी तरह हमें कॉट स्क्वायर थीटा का फॉर्मूला भी यहाँ से ज्ञात कर सकते हैं, यानी यहाँ पर है कॉसेक स्क्वायर थीटा तो हम लिख देंगे कॉसेक स्क्वायर थीटा और यह वन प्लस में इक्वल किस पर आएगा तो ये हो जाएगा minus one is equal to और इस कॉट स्क्वायर थीटा को इक्वल उस पर ले जाएंगे तो यह माइनस में तो यह हो जाएगा प्लस में, यानी कॉट स्क्वायर थीटा। यानी इससे हमारे एक यह भी फॉर्मूला हो गया cosec square theta minus one is equal to हो गया कॉट स्क्वायर थीटा। उसी तरह अब हम अगले फॉर्मूले को देखते हैं। यहाँ पर हमारा एक और फॉर्मूला होता है साइन नब्बे डिग्री माइनस थीटा, यानी जब हम नब्बे डिग्री में से किसी एंगल को माइनस करेंगे तो यह हो जाएगा कॉस थीटा, यानी जब हम कॉस साइन नब्बे डिग्री में से कोई एंगल माइनस करेंगे तो वह हो जाएगा कॉस एंगल जो रहेगा वही एंगल हो जाएगा, यानी जो साइन है वह किसका साथ लेता है, कॉस का साथ लेता है। उसी तरह इससे हम एक और फॉर्मूला बना सकते हैं, यानी कॉस नब्बे डिग्री माइनस थीटा, यानी जो कॉस है वह किसका साइन लेता है, साइन लेता है कॉस का साथ और कॉस लेता है साइन के साथ, कब है नब्बे डिग्री के एंगल पर, तो यह हो जाएगा साइन थीटा। जैसे हम इसका एक एग्जांपल देख लेते हैं, यहाँ पर मान लेते हैं साइन नब्बे डिग्री माइनस तीस डिग्री, तो इसका फॉर्मूला हम लिख सकते हैं साइन जो लेता है वह लेता है कॉस का साथ है और जो थीटा होता है यानी यहाँ पर थीटा है तीस डिग्री तो यहाँ पर हो जाएगा कॉस तीस डिग्री। इसी तरह इसमें हमारा यह दो फॉर्मूला हो गया। इसी तरह हम और फॉर्मूले को ज्ञात कर सकते हैं। एक होता है कॉसेक के नब्बे डिग्री माइनस थीटा, यानी जो कॉसेक है वो नब्बे डिग्री के साथ है, कोई एंगल उसके माइनस में रहेगा तो कॉसेक जो है वो साथ ले लेता है किसका, सेक के थीटा का साथ ले लेता है, यानी यह हो जाएगा सेक थीटा। उसी तरह हम एक और फॉर्मूला बना सकते हैं, जो सेक थीटा है वो किसका साथ, साथ ले लेता है, वो लेता है कॉसेक थीटा का साथ ले लेता है, यानी सेक नब्बे डिग्री माइनस थीटा का फॉर्मूला हो जाएगा कॉसेक थीटा। इस तरह हमारा दो और फॉर्मूला हो जाएगा, यानी टेन नब्बे डिग्री माइनस थीटा, यानी टेन नब्बे डिग्री माइनस थीटा जो टेन है वह किसका साथ लेता है, वह साथ लेता है कॉट थीटा का, यानी इससे हमारे यह भी फॉर्मूला हो जाएगा टेन नब्बे degree minus theta is equal to cot theta. उसी तरह हमारा एक और फॉर्मूला बन सकता है, यानी कॉट नब्बे डिग्री माइनस थीटा, यानी जो कॉट है किसका साथ ले लेता है, टेन है थीटा का साथ ले लेता है, यानी इससे हमारे एक और यह भी फॉर्मूला हो गया कॉट नब्बे degree minus theta is equal to tan theta. तो यही हो गया हमारा त्रिकोणमितीय सूत्र। तो बस आज के वीडियो में इतना ही, अब हम नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं। Thanks for watching my video.